तुला राशि वालों।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं भगवान शिव शंकर जी की आशीर्वाद से आप सभी बहुत अच्छे होंगे और भगवान शिव शंकर जी से आपके लिए दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, हे परमपिता, आप किसी को भी नाराज मत रखना, किसी को भी उदास मत रखना, आप सभी को अपने ही चरणों में रखना और सभी को बराबर खुशियां देना, ताकि सभी के जीवन में दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की हो। दोस्तों हो जाएं सावधान, क्योंकि आज दोपहर तकरीबन तीन नियो इचीन के उपरांत आपकी कुंडली में एक नया पाखंड शुरू होगा। जी हां, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहुत बड़ा उलटफेर होगा। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना दोस्तों। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि देवों के देव भगवान महादेव जी जा रहे हैं आपकी राशि में। अब सावधान हो जाइए, क्योंकि कैलाश पर्वत के स्वामी देवों के देव भगवान महादेव जी आपकी राशि में विराजमान होने वाले हैं। अब होगा सोने पर सुहागा। जी हां, जिसके लिए आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वह चीज अब आपको मिलने वाला है। जी हां, आज दोपहर तीन उनतीस के उपरांत आपकी कुंडली में एक ऐसा पाखंड शुरू होगा कि सब कुछ उलट पुलट हो जाएगा। जी हां, गाड़ी, बंगला, प्यार, पैसा, इज्जत, धन, दौलत, मान, सम्मान, अब सब कुछ मिलेगा, क्योंकि कैलाश पर्वत के स्वामी देवों की देव भगवान महादेव जी क्रोधित होकर जा रहे हैं आपकी राशि में। जी हां, भगवान महादेव जी का आगमन हो चुका है, अब बहुत ही जल्द आपके घर आने वाले हैं। आज दोपहर तीन पौने के उपरांत आपके लिए शुभ समय की शुरुआत हो जाएगी और कल सुबह होते होते आपके घर में देवों के देव भगवान महादेव जी और माता पार्वती जी धन की वर्षा करेंगे। जी हां, आपकी सभी इच्छा पूर्ण करेंगे। इसलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को जो नहीं देखेगा, गारंटी है कि वह पूरा जीवन भर पछताएगा। इसलिए आज की वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जी आपके घर पधारने वाले हैं, तो उनका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना होगा हम आज के इस वीडियो में पूरे विस्तार से बताएंगे। बस ध्यान रहे, आज की वीडियो को मिस मत कीजिएगा, क्योंकि धन की देवी माता लक्ष्मी जी और त्रिलोक के मालिक भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से कल के दिन आपको अनेकों प्रकार की बड़े बड़े धन लाभ, बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति, बड़ी बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब जब इंसान के कुंडली में एक साथ दो बड़े ग्रह परिवर्तन करते हैं तो उस समय मनुष्य के जीवन में अनेक प्रकार की घटनाएं घटित होती हैं और उनमें से कुछ घटनाओं से लाभ भी होता है और कुछ घटनाओं से हानि भी होती है। परंतु इस समय आश्चर्य की बात तो यह है कि इस समय यह दोनों घटना, जो घटना आपके जीवन में घटित हो रही है, ये दोनों घटना आपके लिए नुकसान नहीं बल्कि लाभ देगा। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दुख दर्द सहन करने के दिन गए, अब आप अपने सभी दुख दर्द को अलविदा कर दो, क्योंकि धन की देवी माता लक्ष्मी जी और त्रिलोक के मालिक भगवान महादेव जी आपके घर पर आने वाले हैं। दिल खोलकर मांग लेना, भगवान आपकी सभी इच्छा पूर्ण करेंगे। अब आपकी किस्मत शेर की तरह दहाड़ मारेगी और एक झटके में आपकी जिंदगी बदल जाएगी, क्योंकि यह समय भगवान भोलेनाथ का असीम कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिस कारण से आपकी सभी इच्छा पूरी होंगी। जी हां मेरे प्यार मित्रों, आज की वीडियो अत्यंत खास और इंपॉर्टेंट है, इसलिए आज की वीडियो को एकदम शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। परंतु उससे पहले यदि आप भोले बाबा के सच्चे भक्त हैं तो बिना देर किए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे कमेंट बॉक्स में अपने इन प्यारे हाथों से 3 बार जय भोले बाबा, जय भोले बाबा, जय भोले बाबा प्रेम से लिख दीजिएगा दोस्तों। इससे भोले बाबा आपके ऊपर और भी ज्यादा मेहरबान हो जाएंगे, तो आप अवश्य लिखिएगा दोस्तों। भीख मांगने के दिन गए अब, क्योंकि यह दो बड़े देवता के आशीर्वाद से आपके सभी सपने साकार होने वाले हैं। बस कुछ ही घंटे की बात है, आप अपनी सब्र की बांध को टूटने मत देना। दिल थाम कर बैठिए और वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि आज हम एक एक कर वह सारे राज उगलने वाले हैं जिन्हें जानना आपके लिए अति आवश्यक है। दोस्तों, भगवान भोले बाबा और धन की देवी माता लक्ष्मी जी स्वयं आपके घर धन की वर्षा करने वाले हैं। चारों दिशाओं से अब धन आने लगेगा, क्योंकि भगवान भोले बाबा और माता लक्ष्मी जी ने धन आने की सभी मार्ग खोल दिए हैं। अब आपके जीवन में ही पैसा ही पैसा होगा। आगे वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे जरूरी उपाय के बारे में बताएंगे जिन्हें करने से आपके लिए और भी सोने पर सुहागा हो जाएगा। जी हां, अगर आपके घर में, आपके परिवार में, आपके ढान व्यापार में, वह आपके नौकरी में यदि किसी की नजर लगी है तो वह भी दूर हो जाएगा, उनसे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर वीडियो बहुत ही खास है, वीडियो को अंत तक देखना ना भूले। परिवार में सदस्यों में यदि कुछ कलह चल रही थी तो वह भी दूर होती दिख रही है। व्यवसाय में आपको किसी नए काम को करने का मौका मिल सकता है। आपको किसी मित्र से लंबे समय बाद मिलने का मौका मिलेगा। आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं। वाहन की अकस्मात खराबी के कारण आपका धन खर्च बढ़ सकता है। आपको अपने आसपास रह रहे लोगों से मदद की आवश्यकता है। आप अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं पर अच्छा खासा धन व्यय करेंगे। आपको तेज वाहनों के प्रयोग से संभल कर चलना होगा। आप किसी वाद विवाद से दूर रहे। आपको किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का मौका मिल सकता है। आपका मन किसी बात को लेकर अशांत रहेगा, इसलिए आप अपनी वाणी पर संयम रखें। आज का दिन आपके लिए तनावग्रस्त रहने वाला है।
आप अपने काम को छोड़कर दूसरों का काम निपटाने में लगे रह सकते हैं। आप किसी बाहरी व्यक्ति के मामले में कुछ ना बोले, अन्यथा कोर्ट कचहरी हो सकती है। आपको किसी सरकारी योजना का पूरा लाभ मिलेगा। आप अपने धन को लेकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं। पैतृक संपत्ति संबंधित मामले में आपको कानून का सहारा लेना पड़ेगा। आपको भाई व बहनों का पूरा साथ मिलेगा। आज आप कार्यक्षेत्र में कोई परिवर्तन कर सकते हैं। अपने खान पान पर नियंत्रण बनाए रखें। आपको कुछ पेट संबंधित समस्या हो सकती है। आपका कोई मित्र आपकी मदद के लिए आगे आएगा। राजनीति में कार्यरत लोगों को किसी बड़े पद की प्राप्ति हो सकती है और उनके जन समर्थन में भी इजाफा होगा। परिवार में किसी वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आज का दिन आपके लिए नुकसानदायक रहने वाला है। आपने यदि पहले कोई निवेश किया था तो उससे आपको कोई नुकसान हो सकता है। आप किसी प्रॉपर्टी की खरीदारी की योजना बना रहे हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इंसान के जीवन में पैसा दो तरह से आते हैं। एक मेहनत, ईमानदार और सही रास्ते पर चलकर लोगों को हंसाकर, और दूसरा है गलत रास्तों पर चलकर, जैसे कि चोरी, बेईमानी, ठगी। गलत रास्ते पर चलने वाला इंसान पैसा बहुत कमा लेता है, लेकिन दोनों में फर्क बहुत है। जी हां, गलत रास्ते पर चलकर कमाने वाले इंसान पैसा तो बहुत कमा लेते हैं, लेकिन वह पैसा उनके पास टिकता नहीं है। एक तरफ से आता है तो दूसरी तरफ से निकालकर चला जाता है। और जो लोग सही रास्ते पर चलकर पैसा कमाता है, भले दो पैसा कम कमाता है, लेकिन उन्हें कभी कोई डर नहीं होता है। और ऐसे घरों में हमेशा बरकत भी होती है, देवी देवताओं का वास भी होता है, और जरूरत पड़ने पर कुल देवी देवताओं का सहारा भी मिलता है, क्योंकि भगवान सबकी चेहरे को याद रखते हैं। भले इंसान भूल सकता है, लेकिन भगवान कभी भूलता नहीं है। इसलिए कर्म करने से पहले एक बार जरूर सोचना कि कोई देखे या ना देखे, लेकिन ऊपर वाला सब देख रहा है। बारी बारी से सबका हिसाब होगा। जब पाप और पुण्य का घड़ा भरता है तब उनका हिसाब होता है। इसलिए हमेशा अच्छे कर्म करिए। अगर आपसे जाने अनजाने में कोई गलत काम हो जाता है तो आप ईश्वर से माफी मांग लेना, ईश्वर माफ कर देते हैं। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, अगर आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं तो किसी से बदला लेने की सो मत रखना, अपने अंदर बदलाव करने की सोच रखना। जी हां दोस्तों, अगर बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और कहिएगा, गुरुजी आपने एकदम सही कहा। आज दोपहर तीन उनतीस के उपरांत आपकी जिंदगी में दो बड़े बदलाव लेकर आ रहे हैं। आपके जो प्रयास हैं वह सफल होंगे, क्योंकि प्रयास करने वालों की कभी हार नहीं होती है, उनकी हमेशा जीत होती है, या तो सीख होती है।
अगर आप अपने घर में सुख शांति लाना चाहते हैं, सुख समृद्धि पाना चाहते हैं, तो सोमवार के दिन अक्षत, चंदन, धतूरा, दूध, आक, गंगा जल और बेलपत्र आदि भगवान शिव को अर्पित करें। इससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और शुभ आशीर्वाद देते हैं। घर में सुख शांति और खुशहाली बनाए रखने के लिए सोमवार के दिन भोलेनाथ को घी, शक्कर और गेहूं के आटे का बना भोग लगाएं और उनकी आरती करें। इससे आपके घर में सुख समृद्धि, वैभव, धन की कभी कमी नहीं होगी। आज का दिन आपके लिए खुशनुमा रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में आपको एक के बाद एक खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आज आपका ध्यान किसी गलत चीजों की ओर अग्रसर हो सकता है। जी हां, आपका मन बेचैन रहेगा, इधर उधर घूमने फिरने से बचाएगा। जीवन साथी के करियर में आपको एक अच्छा उछाल देखने को मिलेगा, जिससे आपके मन में प्रसन्नता बनी रहेगी। आज दिन का आनंद उठाएं और अपने घर पर समय व्यतीत करें। अगर आपके घर छोटे बच्चे हैं तो आज आपको विशेष तौर पर सावधान रहने की आवश्यकता होगी। आप किसी बचत की योजना में निवेश कर सकते हैं, जिससे भविष्य में आपको अच्छा लाभ मिलेगा। आपको संतान से संबंधित कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना पड़ सकता है। जीवन साथी का सहयोग व सानिध्य आपको भरपूर मात्रा मिलेगा। आप किसी से धन उधार ना लें, नहीं तो आपको उसे वापस देने में समस्या हो सकती है। जी हां, आज आपके उधर लेन देन से थोड़ा सा परहेज करना होगा, क्योंकि इस समय उधार देना या फिर उधार लेना दोनों आपके लिए परेशानी का कारण बनेगा। आज आप परोपकार से जुड़े कार्य कर सकते हैं, जिससे आपका नाम होगा। आप आधुनिक कार्यों में आगे बढ़ेंगे। आपकी कला कौशल में भी सुधार आएगा। विदेश से व्यापार कर रहे लोगों को कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आप अपने आसपास रह रहे लोगों से सावधान रहें, नहीं तो वह आपके बनते कामों में विघ्न डाल सकते हैं। जी हां, जहां पर आपको बहुत सावधान रहने की जरूरत होगी, क्योंकि कार्य बिगड़ने में किसी अपने का ही हाथ होता है। आप जिसे अपना समझते हैं, असल में वो अपना होता नहीं है। आपको अपनी माताजी की सेहत के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। यदि आपने कहीं घूमने फिरने का प्लान बनाया है तो उसमें परिवार के सदस्य कुछ रोधा अटकाएंगे, जिस कारण वह प्लान टल सकता है। एक तरफ से आपके लिए अच्छा ही होगा। आज का दिन आपके लिए कुछ विशेष कर दिखाने के लिए रहेगा। सितारे कहते हैं कि आज आप किसी नए कामों की शुरुआत कर सकते हैं या फिर पुरानी पड़ी पेंडिंग कार्यों को निपटा सकते हैं। कार्य क्षेत्र क्षेत्र में आपको किसी को साझेदार बनाने से बचना होगा। आपका किसी घर, मकान, दुकान आदि खरीदने का सपना पूरा हो सकता है। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से आप कोई लेन देन ना करें। आपको किसी काम के चलते अकस्मात यात्रा पर जाना पड़ सकता है।
आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। यदि आप किसी नई नौकरी की तलाश कर रहे थे तो आप उसमें सफल होंगे। आप किसी को भी बिना मांगे सलाह देने से बचें। कार्यक्षेत्र में लोग आपके कामों की तारीफ करते नजर आएंगे। जी हां, आज आप कुछ ऐसे कार्य करेंगे जिससे कि गांव मोहल्ले के सभी लोग आपकी तारीफ करेंगे और सब जगह आपकी वाह वाही होगा। आप जिस तरीके से रोमांटिक महसूस कर रहे हैं उससे खुद आपको भी अचरज होगा। आज तो संभावना यह है कि आप ऐसे बोल्ड तरीके से व्यवहार करेंगे जैसे आप सामान्य तौर पर कभी नहीं करते। इससे सभी को अचरज होगा। आपके पार्टनर भी चौंक तो जाएंगे लेकिन खुश होंगे। लंबी रोमांटिक सैर पर जाकर एक साथ समय बिताकर इस मौके का पूरा फायदा उठाएं। आपकी वित्तीय नियोजन और कड़ी मेहनत ने रंग दिखाया है। जो लोग पहले आप पर शक करते थे और आपके निर्णय से सहमत नहीं होते थे, वे आपके तर्क और दूरदर्शिता की आपकी शक्तियों से प्रभावित होंगे। वित्तीय सफलता की इस अवधि का आप आनंद लें। आज आप विलासिता से संबंधित वस्तुओं पर व्यय कर सकते हैं जो आप लंबे समय से करना चाह रहे थे। इस समय लोग आपके बेहतरीन विचारों को सुनने जानने के लिए बहुत उत्सुक हैं। आपको अब उनसे जो भी बात मनवानी है आप आसानी से मनवा सकते हैं। इसके लिए कोई कसर न छोड़ दें। अपनी अधिकार जताने की प्रवृत्ति को नियंत्रण में रखें, यह आपके खिलाफ जा सकती है। अपना दिमाग खुला रखें, आपको किसी करीबी से कोई अप्रत्याशित खबर मिल सकती है। आजकल यात्रा करने की वजह से आप अपने सामान्य फिटनेस कार्यक्रम का पालन नहीं कर पा रहे हैं। विशेषज्ञों से सलाह लेकर अपना कार्यक्रम दोबारा बनाएं। आपको आज संक्रमण होने की भी आशंका है, इसके लिए कोई हल्की फुल्की दवा लेना फायदेमंद रहेगा, लेकिन कोई तेज दवा लेने से आपका पेट गंभीर रूप से खराब भी हो सकता है। आप अपने किसी करीबी दोस्त से इस संबंध में मेल करके समाधान पूछ सकते हैं। इन बदलावों से आपको आराम मिलेगा। आप अपने आप को फिलहाल सही आदमियों के साथ पाएंगे जो आपको आपके विभिन्न लक्ष्यों का उद्देश्य निर्धारित करने में मदद करेंगे। आज आपको अपनी किसी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के लिए किसी विशेषज्ञ की सलाह की जरूरत पड़ सकती है, लेकिन अब अगर आप सेहत संबंधी उनकी सलाह पर अमल नहीं करेंगे तो आपको गंभीर स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य की उपेक्षा न करें, छोटी से छोटी तकलीफ की भी जांच कराएं। अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप फिट भी रह पाएंगे और तकलीफों से भी बच पाएंगे। आप इस समय अपनी खुशी शारीरिक संबंधों में तलाश कर रहे हैं। कोई खास और अंतरंग आपके आसपास है और आप उसके आकर्षण से बच नहीं पा रहे हैं, लेकिन सावधान रहें।
जिन फलों को खाने की मनाही होती है, उन्हें हजम करना आसान नहीं होता। यह तय कर लें कि आपके इस मजे और साहस भरे अनुभव के परिणाम के रूप में आपको बाद में कोई परेशानी न होने पाए। यह गतिविधियों और उपलब्धियों को याद करने या समर्थन करने का अच्छा समय है और यह आपकी उपलब्धियों को मजबूती देगा कि आप रास्ते पर प्रथम हैं। यह समय नई शुरुआत करने के लिए अच्छा है, चाहे वह नई परियोजना या एक नई नौकरी को लेकर हो। इस ऊर्जा को जब तक बनाए रखने की कोशिश करें, जब तक आप अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच जाते। आज स्वयं को भौतिक चीजों के मोह में फंसा अनुभव करेंगे, लेकिन किसी भी वस्तु को इतना कसकर न पकड़ ढें, बहाव के साथ बहना ही उपयुक्त है। सहज बने रहें जब तक आपको जवाब नहीं मिल जाते। अपना नजरिया दृढ़ ही रखें। दूसरे स्थान पर शिफ्ट होने के बारे में भी सोच सकते हैं। इस बारे में दोस्तों और सहकर्मियों से बात करना सही रहेगा। ऐसे पार्टनर की तलाश करें जो आपके साथ स्वस्थ आदतें बांटने के लिए तैयार हों। ऐसे लोगों से सावधान रहें जो आपकी बात सुने बिना ही केवल अपने व्यक्तिगत स्वार्थ पूरे करने की कोशिश कर रहे हैं। वे अपने फायदे के लिए आपको बेवकूफ बनाकर भावनात्मक रूप से आपको प्रयोग करना चाहते हैं। अगर वे अपनी हद से गुजर जाएं तो आपको भी उनसे अलग हो जाना चाहिए। आज आपके लिए प्यार और रोमांस जोखिम भरे साबित हो सकते हैं। आप आज ऐसे किसी आदमी से मिलेंगे जो धूर्त नहीं है और केवल गंभीर और सच्चे रिश्ते में यकीन रखता है, लेकिन आपको इस आदमी के साथ रोमांटिक तरीके से नहीं जुड़ना है। पहले इस लड़के लड़की से दोस्ती करके उन्हें यह जताने की कोशिश करें कि आप उनका कितना ख्याल रखते हैं। उनको अच्छे से जान लें और उन्हें भी जानने का मौका दें। आप किसी भी कार्य को अच्छी तरह से करने में बहुत गर्व महसूस करते हैं। यह अब आपके वरिष्ठ अधिकारियों के ध्यान में आएगा। कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी भी आपको दी जा सकती है जो कि आपके करियर की प्रगति के लिए नए दरवाजे और आयाम खोलेगी। आय में भी वृद्धि की संभावना है। आज आपको अप्रत्याशित रूप से खोया धन मिल सकता है, जिससे आसानी से आप अपनी सभी वित्तीय प्रतिबद्धताओं को पूरा कर पाएंगे। यह आपकी वर्तमान वित्तीय स्थिति को काफी राहत प्रदान करने वाला होगा। हालांकि इस धन को बहुत बुद्धिमानी से खर्च करना होगा, क्योंकि हो सकता है कि आपका यह धन खत्म या कम हो जाए, लेकिन आपके दायित्वों का निर्वाह पूरा ना हो पाए। आपको बचत के रूप में कुछ राशि रखनी चाहिए ताकि जरूरत पड़ डढ़ने पर वह कुछ काम आ सके। आज का दिन बहुत व्यस्त रहेगा। बहुत सारे काम कतार में हैं। हालांकि आप अपनी तरफ से उन सब कामों को निपटाने की पूरी कोशिश करेंगे, फिर भी संभावना यही है कि सब काम पूरे नहीं हो पाएंगे और आपको इस कारण तनाव होगा।
काम पूरे करने में और किसी की सहायता लेने से ना हिचकें, नहीं तो आप समय पर काम पूरा नहीं कर पाएंगे। आज आप शारीरिक और मनोवैज्ञानिक दोनों ही दृष्टियों से खुद को बहुत अच्छी स्थिति में पाएंगे। आपकी मानसिकता में उठान आपके काम में साफ दिखाई देगा। आप अपनी सेहत का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। आज थोड़ा सा और अधिक ध्यान रखें और बोरियत से बचने के लिए कोई फिटनेस कार्यक्रम ज्वाइन कर लें। चलते या टहलकदमी करते हुए किसी को साथ ले लें, आपको अच्छा लगेगा। आज नए संबंध बनाने का दिन है, आपको इसके लिए कोशिश करनी चाहिए। आज नए संबंध, नई दोस्ती या नई पार्टनरशिप की शुरुआत हो सकती है। आज आप बहुत सारे सामाजिक कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे जहां आपको अपने संभावित दोस्त या पार्टनर मिल सकते हैं। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि नए दोस्त बनाने के बाद अपने पुराने करीबी दोस्तों की उपेक्षा न करें। बेहतर संचार आपके लिए लाभ का मार्ग प्रशस्त करेगा और आपको इस मोड़ पर बुद्धिमानी से इस कौशल का उपयोग करना होगा। आपका व्यावसायिक विवेक आज शीर्ष स्तर पर रहेगा। आपको भविष्य में बिक्री और सहभागिता के आकलन के लिए कहा जा सकता है। आपकी मजबूत ज्ञान युक्त व विवेकपूर्ण क्षमता इसमें आपकी मदद करेगी। आप पुराने विचारों को छोड़ कर नए विचारों को अपना रहे हैं। आज कुछ अलग न सोचें, इसका प्रभाव औरों पर अच्छा न पड़ेगा। कोई भी काम करने से पहले यह मूल्यांकन दोबारा कर लें कि आप वास्तव में चाहते क्या हैं। घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए नया वाहन और दूसरी चीजें खरीदने हेतु समय उपयुक्त है। पांडुक्षु हालांकि आप सावधान और व्यवस्थित हैं, पर किसी दूसरे के कार्यभार के लिए आप जवाबदेह होंगे। अपने और अपने काम के तरीकों पर विश्वास रखिए। एक बार में एक काम को सुव्यवस्थित तरीके से करें और अगले सप्ताह तक आप चीजों को आकार में वापस पाएंगे। उस समय तक अपने सहकर्मियों के साथ किसी बहस में संलिप्त न हो। आज आप खरीदारी संबंधी किसी ऑफर या लॉटरी टिकट खरीदने का जोखिम उठा सकते हैं। आपका भाग्य आपके साथ है, इसलिए जीतने का अच्छा मौका आपके पास रहेगा। स्थिति आपसे अपने दृष्टिकोण पर दृढ़ बने रहने की अपेक्षा कर सकती है। आपकी चुप्पी को गलत समझा जाएगा और उस पर सवाल खड्डे किए जाएंगे। यही बेहतर होगा कि आप किसी को अपने खिलाफ राय बनाने का मौका ना दें। मीन स्वास्थ्य और कल्याण। राशिफल आज का दिन आपकी सेहत के लिहाज से काफी अच्छा है। हालांकि कुछ अधिक सोचने के कारण आपको तनाव हो सकता है, जिससे आपकी सेहत पर नकारात्मक प्रभाव पड़ डी सकता है। आप इस बात पर ध्यान दें कि ऐसा किस कारण से हो रहा है, इससे आप तनाव से बच पाएंगे। आपको यह समझना होगा कि आपकी सेहत आपके अपने हाथों में है। अगर आप किसी रोचक और खुशमिजाज आदमी को डेट करना चाहते हैं तो आपको अपने रूटीन में बदलाव लाना पड़ेगा, नहीं तो आपका संबंध फिर से उसी नीरस स्तर पर पहुंच जाएगा। आपको अपनी लव लाइफ में बदलाव लाने के लिए खुद को अंदर से बदलना पड़ेगा।
अगर आप सिर्फ अपनी ड्रेसिंग भी बदल लें तो आपको अंदाज भी नहीं है कि आप में कितना।